दोस्तों नमस्कार। देखिए, आखिर कहानी वो एससीआर वाला तो मामला ख़राब था, कोई फ़ायदा हुआ हुआ नहीं, बेकार का ग्यारह सौ रुपया एससीआर में चला गया। अंत में मैंने यहाँ पे एक हेवेल्स का चेंजर ले आया और मेंस को मेंस में डाल दिया, जनरेटर के जगह में सोलर का तार को डाल दिया, आउटपुट लोड ले लिया। कहानी इतनी। एक एक्स्ट्रा मैं यहाँ पे सोलर के लिए अलग से एमसीबी लगा दिया हूँ कि सिस्टम का एमसीबी बार बार अप डाउन करना पड़ता है, तो वो ऑन छोड़ दिए और उसका आउटपुट को एक यहाँ पे दे दिए ताकि इसको ऑपरेशनल किया जाए। उसका एमसीबी ख़राब होगा तो पूरा सेटअप खोल के चेंज करना महंगा पड़ जाएगा, तो उसके लिए अलग से दे दिए। खैर प्रॉब्लम ठीक हो गया। जो लंबा चौड़ा कहानी कंपनी वाले बोल रहे थे उसके कि आपका मेंस कार्ड ख़राब हो, हम बोले कार्ड का कितना दाम होगा, तो बोला कि आठ नौ आठ से दस हज़ार रुपया कार्ड का चार्ज होता है। बताइए, तो लूटने वाला बात है। हम बोले कार्ड रिपेयर नहीं होता है? तो नहीं सर, हम लोग कार्ड रिप्लेस करते हैं। तो हम बोले कि पुराना कार्ड तो आप दे दीजिएगा। नहीं सर, पुराना कार्ड कंपनी ले लेगी। मैंने बड़ा, हम बोले कि कार्ड जो आएगा वो एकदम फ्रेश आएगा। तो नहीं सर, वो रिसाइकिल्ड होता है, लेकिन आठ से दस हज़ार रुपये आपको कार्ड का चार्ज लगेगा। मैंने देखिए कैसे बेवकूफ़ बनाता है। बोला कि वो उसका पैसा लग जाएगा। हम बोले रखो यार तुमरा अपना आठ दस हज़ार रुपया, हम अपना काम चला लेंगे। हमने ये तीस एम्पियर का ले आया ऑटोमेटिक चेंजर, पंद्रह सौ पचास रुपया हमको डीलर से चांदनी चौक में गए, सब मेरा कस्टमर सब था। तीन हज़ार रुपया इसका एम आर पी था, पंद्रह सौ पचास में दिया बिल करके। ले देखे कहानी शांत हो गया। इस सर का दर्द बना हुआ था, डेली चेंज करो। अब है कि सुबह में ग्रिड नीचे से काटेंगे तो ग्रिड जैसे काटेंगे ऑटोमेटिक ये सोलर पीवी पे चला जाएगा, और शाम में जैसे ग्रिड ऑन करेंगे तो मेरा जो भी अड़तालीस वोल्ट या उनचास पचास वोल्ट बैटरी रहेगा वो रिजर्व में चला जाएगा। रात में कभी ग्रिड व्रिड कटता है, आंधी पानी आ गया तो एक दो घंटा पावर फेल हो जाता है, वैसी स्थिति में वो बैटरी यूज़ होगा। और नहीं तो सुबह में छः बजे जब हम लोग ग्रिड काटेंगे तो बैटरी में सूरज में पावर उतना उस समय रहे चाहे नहीं रहे, हम लोग बैटरी का इस्तेमाल मज़े से मोटर चलाने में। असल में सुबह से हेवी लोड का काम होता है, मोटर चलाओ, गीजर चलाओ, डिश वॉश चलाओ, ये चलाओ वो चलाओ, दिन पूरा हेवी लोड का काम सुबह से चलता है। खैर अब उतना पावर का हम लोग को ज़रूरत है नहीं, ज़्यादा ज़रूरत पड़ता नहीं है। घर में चार आदमी है नहीं, तीन आदमी कितना इस्तेमाल करेगा। चलिए रात नौ बजे हम लोग लाइव में मिलते हैं। क्वेश्चन से एकदम तैयार रहिए, प्रश्न लिख के। नमस्कार, जय हिंद।